Welcome back dear friends. There is a question कि graphy में जो landing page बनाएंगे उस पर क्या हमें रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाना है, वहाँ पर बंदा कैसे डिटेल्स देगा, और हम webinar हफ्ते में एक बार या दो बार कर रहे हैं तो क्या बार बार landing page के ऊपर डिटेल्स चेंज करनी पड़ेंगी, ये क्वेरी है। और graphy में इसको किस तरीके से मैनेज किया जा सकता है ये देखना है। ये graphy के ऊपर ज़्यादा एप्लीकेबल है इन्फॉर्मेशन, बट ये किसी और सिनेरियो में भी उतनी ही एप्लीकेबल हो सकती है। So let's get started. मेरा स्कूल है करियर बिल्डिंग स्कूल, ये graphy LMS के ऊपर बना हुआ है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप डिजिटल कोचिंग बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो graphy से कीजिए। This is the best LMS। मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मैं इसको प्रमोट करता हूँ, सारे LMS कंपैरिजन करके देख लिए हैं, this is the best one in the market. But इसके अलावा कोई भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। सारे LMS बहुत अच्छे हैं, कोई ज़्यादा कमी नहीं है किसी में। ऐसा नहीं है कि आप बिजनेस नहीं कर पाएंगे। अगर आप सुपर एक्टिव हैं तो आप बिजनेस कर पाएंगे। But there is another good news, अगर आप मेरे एफिलिएट लिंक से LMS लेते हैं तो मेरी तरफ से आपको फुल सपोर्ट होती है। फुल सपोर्ट, ऐसी सपोर्ट जो आपको एक लाख दो लाख की डायमंड मेंबरशिप में भी नहीं मिल पाती। So please try to understand this. Okay, thank you very much. Let's get ahead. So ये है graphy LMS हमारा, और इसके अंदर मैं बनाने वाला हूँ एक landing page सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ के लिए, मैं आपको समझाने के लिए। तो ये मैं गया वेबसाइट बिल्डर के अंदर। वेबसाइट बिल्डर के अंदर मैंने एक नया पेज बनाना है। मैं सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ के लिए बना रहा हूँ, test purpose landing page. Okay, तो आगे बढ़ते हैं, test purpose. Okay, landing page में कभी भी हेडर को इंक्लूड नहीं करते हैं, तो क्लिक कीजिए नो पर, सबमिट। शॉर्ट में समझाऊंगा, सिर्फ मैं कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं आपको। इसको landing page को हम कर देंगे पब्लिश। पब्लिश करने के बाद landing page को हम करेंगे डिज़ाइन, राइट। तो ये आ गए हम landing page पर। यहाँ पर हम कोई भी सेक्शन इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, कोई भी लिमिट नहीं है। बड़े सुंदर सुंदर सेक्शन यहाँ ऑलरेडी आपको दे रखे हैं, जो भी सेक्शन आप चाहें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। देखिए वीडियो सेक्शन मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद मैं कस्टम डिज़ाइन में जाके कोई और सेक्शन ऐड कर सकता हूँ। नहीं अच्छा लगा तो प्लेस होल्डर पर चला जाऊँगा। प्लेस होल्डर में कोई डिज़ाइन अच्छी नहीं लगी तो कोर्सेज लिस्ट में जाने वाला हूँ मैं, कोर्सेज ऐड करने वाला हूँ। landing page में ज़रूरत नहीं है तो आगे बढ़ते हैं फॉर्म पर। ये है फॉर्म जहाँ से आप लीड जनरेट कर सकते हैं। आपको सिर्फ लीड जनरेट करनी है तो ये फॉर्म आप चूज़ कर सकते हैं। बट अगर आप इस फॉर्म को चूज़ करते हैं तो आप आज के ज़माने में बैकवर्ड हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। क्यों? क्योंकि ये फॉर्म के बाद लीड आपको आ जाएगी सिस्टम में, उसको आपको मैनुअली काम करना पड़ेगा। और मैनुअली मैं नहीं चाहता कि आप काम करें, आप स्मार्ट काम करें, सारा काम ऑटोमेटिकली हो जाए। तो इस सेक्शन की अब हमें कोई ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, करिकुलम।
करिकुलम, आप चाहते हैं कि मैं इस landing page पर करिकुलम एक्सप्लेन करूं अपने वर्कशॉप का, अपने webinar का, किसी भी चीज़ का, तो आप ये सेक्शन इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको अगर टेस्टिमोनियल्स ऐड करने हैं तो कोर्स फीड में फीडबैक में जाके आप अपने टेस्टिमोनियल्स रिव्यूज़ ऐड कर सकते हैं। उसके तरीके और भी हैं, आप फ़ोटो टेस्टिमोनियल भी ऐड कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर टेस्टिमोनियल मिले हैं आपको तो वो भी ऐड कर सकते हैं आप इन इमेजेस में, राइट। और आप चाहते हैं कि आपके टीम के बारे में आप ऐड करें या अपने बारे में ऐड करें तो ये बाकी दो हटा दीजिएगा, एक रह जाएगा, आप अपने बारे में ऐड कर सकते हैं। पूरे तीन लोग हैं तो तीन के बारे में ऐड कर सकते हैं। और आपको लगता है भैया ज़्यादा लोग हैं तो सीधा सीधा इसको डुप्लीकेट करके ज़्यादा लोगों को भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद products and services, products and services features को ऐड किया जा सकता है। किसी भी इंफॉर्मेशन को इस लेआउट में अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो मान के चलते हैं हमारा landing page तैयार हो चुका है, हमने सारी इन्फॉर्मेशन लिख दी है। तो अब landing page के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कॉल टू एक्शन, और वो होता है बटन। फॉर एग्जांपल हमने कोई भी बटन यहाँ पर कर लिया ऐड, तो इस बटन को मैं यहाँ पर भी ऐड कर सकता हूँ और इस बटन को मैं जहाँ मर्जी चाहूँ ऐड कर सकता हूँ, जितनी बार चाहूँ ऐड कर सकता हूँ, कोई लिमिट नहीं है। और landing page पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है call to action, right. So please understand कि बटन ही है इसमें मेन। अब चलिए बटन ऐड भी कर लिया मैंने, तो इस बटन को अगर आप चाहें तो कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जितना मर्जी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। कुछ रेडीमेड बटन्स यहाँ पर दिए गए हैं, उनमें से कोई भी बटन आप चूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ये कर लिया। तो आपको लग रहा होगा अभी भी ये बेसिक बटन है, तो यहाँ पर पेंसिल का दिया गया है, आप रेडियस को राउंड कर सकते हैं तो आपका बटन जो है राउंड होने वाला है। बॉर्डर देने वाले हैं तो three P X, four P X कुछ भी दे सकते हैं, गोल्डन कर सकते हैं। और इसके बैकग्राउंड को भी आप चेंज कर सकते हैं ग्रेडियंट में जाके, तो आपका जो बटन है काफ़ी सुंदर होने वाला है देखिए। और इस बटन को आपको सेंटर में लाना है तो सेंटर में ला सकते हैं। खैर मैं ज़्यादा चीज़ें नहीं बताने वाला हूँ। बेसिकली ये है कि landing page पर आपने पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी है और इस बंदा बटन पर क्लिक करेगा तो अब कहाँ जाएगा, वो सीधा सीधा जाएगा आपके मास्टर क्लास के लिंक पर, जो कि आपका webinar है। तो यहाँ पर मैंने एक अलग से कोर्स बनाया हुआ है, इसमें सिर्फ मैं webinar लेता हूँ क्योंकि graphy के अंदर हमें 500 अटेंडेंस का जूम webinar मिला हुआ है। आठ हज़ार रुपये खर्च करने पड़ते हैं इस चीज़ के, और graphy हमें ये फ्री में देता है। तो Graphy is an amazing amazing LMS इतने सारे प्रीमियम फीचर्स के साथ। तो इस जो लिंक है, इस लिंक को हम ले लेंगे यहाँ से, webinar वाले कोर्स की लिंक को ले लेंगे और यहाँ पर इस बटन के ऊपर जाएंगे, लिंक में जाएंगे और ऐड कर देंगे। अब क्या होगा, बंदा आपके landing page पर आएगा, इस बटन पर क्लिक करेगा और सीधा सीधा यहाँ जाएगा, और यहाँ जाएगा तो जब रजिस्टर करेगा तो नाम, ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर तीनों चीज़ें रजिस्टर करेगा, आपकी लीड बन जाएगा। और जब आप यहाँ पर webinar करेंगे तो आपको पता है आठ दस ईमेल्स का सीक्वेंस आप लगा सकते हैं और मोबाइल नोटिफिकेशंस का लगा सकते हैं और वेब पुश का लगा सकते हैं और उसका व्हाट्सएप नंबर वगैरह लेकर आप अपनी एक लिस्ट भी बना सकते हैं, वहाँ से उसको ग्रुप में ऐड करने के लिए भी बोल सकते हैं, राइट। तो बहुत सारी टैक्टिक्स हैं। अभी मेरा जो पर्पस था इतना बताने का था कि बंदा आपके landing page से यहाँ पर कैसे आएगा और उसका नाम, नंबर, ईमेल आईडी आपके पास कैसे आएगा। तो जैसे ही बंदा आपके landing page के इस बटन पर क्लिक करेगा तो वो इस पेज पर आ जाएगा और यहाँ पर रजिस्टर करेगा तो अपना नाम, नंबर, ईमेल आईडी तीनों डालेगा तो वो आपके सिस्टम में क्या बन जाएगा, lead. Thank you very much. सीखते रहिए, पूछते रहिए और मेरी हेल्प लेते रहिए। मैं हमेशा आपके साथ हूँ। Thank you very much. Bye bye, take care.